अस्सलाम वालेकुम। तो स्टार्ट करते हैं general anatomy by laiq husnain की पार्ट थ्री की वीडियो को, जिसमें हम लोग पहले डोर्सल और वेंट्रल से ऊपर ऊपर तक इस टेबल तक हम यहाँ तक पढ़ चुके थे। तो just before going to start about dorsal and ventral, I just I would love to explain कि आपको ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए मैं एक बार दोबारा इसको रिपीट ज़रूर करना चाहूँगी। तो इसमें जो मेन टर्म्स मैं मैं तो मैं पूरा पूरा आपको एक्सप्लेन नहीं करने वाली, लेकिन मैं जस्ट आपको इसका रफ सा मतलब ऊपर ऊपर से मोटी मोटी चीज़ें बताऊंगी जो इंपॉर्टेंट है, because सीधी सीधी डेफिनेशंस तो सबको पता होनी चाहिए, बेसिस ऑफ एनाटमी है, लेकिन इसके अंदर कुछ पॉइंट्स जो आपको as a S M C Qs पूछे जा सकते हैं बेसिकली, वो हम देख लेते हैं कि एंटीरियर और ventral are same things, posterior and dorsal are same things. Posterior मतलब pertaining to back and same with dorsal pertaining to back. तो ये दोनों मतलब एंटीरियर और वेंट्रल, पोस्टीरियर, डोर्सल, इनका मतलब सेम है। और ये टर्म हम यूज़ किसके लिए कर रहे होते हैं? ये टर्म हम ट्रंक या थोरेक्स के लिए यूज़ कर रहे होते हैं। मैंने साथ साथ यहाँ पे पॉइंट आउट भी कर दिया हुआ है, साथ साथ सामने लिख भी दिया हुआ है क्लियरली, अगर आप लोग देख सके तो। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कि मीडियल और लेटरल की बात करें तो मीडियल और लेटरल, मीडियल जो मिड लाइन पे जो आ रहे हैं, जो टूवर्ड्स the median plane आ रहे हैं, उन्हें हम कहेंगे कि ये मीडियल ऑर्गन्स हैं। उसके अलावा लेटरल जो अवे फ्रॉम मीडियन प्लेन होंगे that will be lateral. अब मीडियल की अगर मैं बात करूँ तो ये क्लियरली इस डायग्राम में ये मीडियन प्लेन है, ये मिड मिड लाइन पे। अब यहाँ पे हम लोग मीडियन प्लेन के अंदर क्या डिस्कस कर सकते हैं कि मिड लाइन ऑर्गन्स कौन से होते हैं जो मीडियन प्लेन के अंदर आ रहे होते हैं, एग्जैक्ट इन मीडियन प्लेन आ रहे होते हैं। उसमें हमारे पास aorta, pancreas, small intestine, bladder और स्पाइन आ जाते हैं। नेक्स्ट अगर हम देखें तो नेक्स्ट लेटरल है जो अवे फ्रॉम मीडियन प्लेन है, स्टमक लाइक एक्रोमियल एंड अगर हम बात करें क्लेविकल की तो उसमें जो एक्रोमियल एंड होता है, मैंने यहाँ like I would love to tell कि अगर ये हमारा फॉर एग्जांपल मैंने रफ सा ड्रॉ करा हुआ है कि ये अगर ये हमारे पास अगर हम इसको क्लेविकल एज्यूम करें, हालांकि क्लेविकल ऐसी होती नहीं है, clavicle is the S shape bone और बहुत इंपॉर्टेंट है एनाटमी के अंदर क्लेविकल, लेकिन अभी मैंने रफ सा जस्ट आपको एक्रोमियल और स्टर्नल का कॉन्सेप्ट बताने के लिए ड्रॉ करा है कि अगर ये हमारे पास हम बोले कि ये क्लेविकल है तो क्लेविकल जो है इसका एक एक्रोमियल एंड होता है और एक स्टर्नल एंड होता है। जो एक्रोमियल एंड होता है वो ह्यूमरस के साथ आर्टिकुलेट कर रहा होता है। ह्यूमरस क्या होता है, हमारे बाजू के जस्ट बाजू के स्टार्ट पे जो बोन है ना वो हमारी ह्यूमरस है। तो ह्यूमरस की बात करें तो जो जो ह्यूमरस के साथ आर्टिकुलेट कर रही हो, आर्टिकुलेट करना का मतलब होता है कि उसके साथ जाके मिल रही हो, तो एक्रोमियल एंड अभी आप लोग यही समझो कि आर्टिकुलेट का मतलब ये होता है कि मिलना। तो एक्रोमियल एंड जो है उसके साथ जो वो जो है ह्यूमरस के साथ आर्टिकुलेट कर रही है। ह्यूमरस का ये हमारे फोर आर्म की बोन है ह्यूमरस। और उसके बाद जो है दूसरी साइड पे स्टर्नल एंड होता है जो हमारे स्टर्नम के साथ आर्टिकुलेट कर रहा होता है।
तो स्टर्नम का तो आप सबको पता ही होगा, जो हमारे रिब्स जो है जिसके साथ आके मिल रहे होते हैं, उसको हमारे वेंट्रल साइड पे जो मिड में होती है वो हमारी स्टर्नम होती है। अभी नेक्स्ट पॉइंट अगर हम देखें सुपीरियर और इंफीरियर का, तो सुपीरियर को हम लोग जो है सिफेलिक भी कह सकते हैं, और सिफेलिक मतलब टॉप पे जो होती है सेम विद सिफेलिक। सिफेलिक के अलावा इसको एक वो और नाम भी दे सकते हैं, रोस्ट्रल। वो मैंने यहाँ पे लिखा नहीं है, let me tell you, इसको हम रोस्ट्रल भी कह सकते हैं, ठीक है। I hope you got what I want to say. उसके बाद इंफीरियर को हम कॉडल भी बोलते हैं कि toward sole of foot. Superficial की बात करें तो ये सुपरफिशियल और डीप हम ना मसल्स के लिए ये टर्म यूज़ कर रहे होते हैं। जो सरफेस के नियर होगा वो सुपरफिशियल होगा, कुछ जो डीप होगा वो मतलब अवे फ्रॉम सरफेस होगा तो वो हम उसको डीप बोल देंगे। उसके बाद एक्सटर्नल और इंटरनल की टर्म्स देखें तो इन बॉडी पार्ट से अंदर की तरफ होगी वो इंटरनल होगी, जो अवे होगी उसे हम बोलेंगे ये एक्सटर्नल है, तो ये ऑर्गन्स के लिए टर्म यूज़ हो रही है। नेक्स्ट प्रोक्सिमल और डिस्टल की बात करें तो जो ओरिजिन की तरफ होगी उसे हम बोलेंगे प्रोक्सिमल, और जो अवे फ्रॉम ओरिजिन या फिर बिगिनिंग ऑफ स्ट्रक्चर हो उसे हम डिस्टल बोलेंगे। अब यहाँ पे जो टर्म यूज़ करने के लिए आप लोगों को शायद, मुझे ख्याल है कि शायद आपको ये डिस्टर्ब करे, ओरिजिन और बिगिनिंग ऑफ स्ट्रक्चर। तो ओरिजिन और इंसर्शन की टर्म आप लोग पढ़ चुके हो, तो ये वही ओरिजिन है जहाँ पे बोन स्टार्ट हो रही है फ्रॉम एम्ब्रियोलॉजिकल टाइम, एम्ब्रियो के टाइम पे, डेवलपमेंट के टाइम पे बोन जहाँ से स्टार्ट होती है उसे हम प्रोक्सिमल बोलते हैं। तो ये प्रोक्सिमल और डिस्टल का कॉन्सेप्ट है ना, ये एम्ब्रियो एम्ब्रियोजेनेसिस के दौरान से स्टार्ट हो जाता है। जब जहाँ से बोन बनना शुरू होती है उसे हम प्रोक्सिमल बोल देते हैं, और जहाँ पे आगे ख़त्म हो जाती है उसे हम डिस्टल बोल देते हैं। तो ये लिम्स के लिए टर्म यूज़ होती है। हाथ हमारे जो है डिस्टली है, और जो हमारी ऊपर से हमारा जो ह्यूमरस है, ह्यूमरल एंड है, वो हमारा कौन, वो हमारा क्या है, जो बिल्कुल हमारा कंधा है, कंधे से जो फोर आर्म की बोन स्टार्ट हो रही है इसे हम कहेंगे ये प्रोक्सिमल एंड है। उसके बाद पाल्मर और प्लांटर, पाल्मर हम हाथ के लिए टर्म यूज़ करते हैं, जो हमारा फ्रंट सरफेस जो वाइट वाला पोर्शन होता है उसे हम पाल्मर कहते हैं, और जो सोल ब्लैक वाला पाँव होता है ना, सोल ऑफ फुट ब्लैक नहीं, जो वाइट पोर्शन होता है पाँव का, उसे हम प्लांटर कहते हैं, जो बिल्कुल ज़मीन के साथ इन टच होता है जब हम खड़े होते हैं। स्पाइन और प्रॉन की टर्म बहुत इंपॉर्टेंट होती है। लाइक Anatomy में, Anatomy is a very basic subject और बहुत बेसिक चीज़ें हैं इसमें, लेकिन आपको अगर ये चीज़ें नहीं आएंगी तो आगे आपको बहुत मुश्किल होगी। Anatomy बहुत मज़े की, बहुत प्यारी बुक है, इसमें ऐसा ऐसा कुछ नहीं है कि आपको मुश्किल हो। तो स्पाइन की अगर हम बात करें ना, तो स्पाइन क्या होता है? स्पाइन जो है, अगर हम लोग जो है हमारे जब हम लोग OT में जाते हैं तो डॉक्टर, सीनियर डॉक्टर्स जो हमारे होते हैं वो हमें क्या कहते हैं कि इस पेशेंट को प्रोन पोजीशन में लिटा दो या इसको स्पाइन पोजीशन में। अगर आपको स्पाइन और प्रोन का पता ही नहीं होगा तो फिर आपकी वहाँ पे बहुत इंसल्ट होगी, और फिर आपको वो अच्छे से बताएंगे भी कि स्पाइन और प्रोन होता क्या है। इसलिए आप पहले ही इसको गौर से सुन लें। स्पाइन जब हम पेशेंट को जो है उसके फ्लैट उसकी मतलब उसको सीधा लटा दें, जैसे हम नॉर्मली लेटते हैं सोते वक्त लाइक अपने बैक के ऊपर। जब हमारी बैक जो है वो बिस्तर के ऊपर होती है, जब हम नॉर्मली सीधे लेटते हैं, उसे हम स्पाइन कहते हैं। लेकिन हम किसी को पेट के बल पे कह रहे हैं कि पेट के बल के ऊपर पेशेंट को लेटने को बोल रहे हैं तो उसे हम कहेंगे प्रोन पोजीशन में है पेशेंट। तो अब हमारा इसका ब्रीफ सा हो गया। अब हम नेक्स्ट आज के टॉपिक की तरफ चलते हैं, जो कि डोर्सल और वेंट्रल की तरफ जा रहा है। ओके डोर्सल और वेंट्रल। डोर्सल जो है towards the back is dorsal. मैंने आपको पहले भी बोला है कि डोर्सल जो है टूवर्ड्स the back होता है और वेंट्रल टूवर्ड्स the बेली होता है, फ्रंट सरफेस। तो dorsal, the term dorsal mean towards the back in human body employed in the trunk, और ये टर्म ट्रंक के लिए यूज़ होती है, ये भी मैं आपको बता चुकी हूँ। तो जो टर्म है ना, ये जो डोर्सल की टर्म है, ये हम उन बेसिस पे यूज़ करते हैं, मतलब ज़्यादातर तो हम ट्रंक के लिए यूज़ कर रहे हैं, लेकिन अदर देन ट्रंक भी कभी कभार हम यूज़ कर सकते हैं। लाइक हम हाथों और पाँव के लिए, हैंड्स और फुट के लिए जो है ये टर्म यूज़ कर रहे होते हैं। मैं आपको सिंपल लैंग्वेज में ज़्यादा से ज़्यादा समझाने की कोशिश करूँगी। अब अब आपने क्लियरली सुननी है, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो हमारे हाथ होते हैं ना, हाथ का जो पोस्टीरियर सरफेस होता है ना, उसको हम डोर्सल सरफेस कहते हैं। ये मेरा हाथ है तो ये हमारा डोर्सल सरफेस है और ये हमारे हाथ का वेंट्रल सरफेस है। लेकिन पाँव के लिए, पाँव का जो ऊपर वाला सुपीरियर सरफेस होगा उसको हम डोर्सल नहीं बोलेंगे, उसे जो सुपीरियर सरफेस है ना वो पाँव का वो डोर्सल होगा। नॉर्मली जो है हाथ का सुपीरियर सरफेस जो है ये है सुपीरियर, तो इसको हम दिस सुपीरियर सरफेस को हम बोल रहे हैं कि ये हमारा जो है वेंट्रल सरफेस है, लेकिन जो पाँव का सुपीरियर सरफेस है उसे हम डोर्सल बोलेंगे। I hope कि आपको समझ आ रही हो। जो ज़मीन के साथ जो हिस्सा लग रहा है ना पाँव का, वो हमारा वेंट्रल है, और जो ऊपर है, जो आसमान की तरफ है, उसे हम कहेंगे कि ये डोर्सल है। और हाथ का जो ब्लैक वाला पार्ट है वो क्या है, वो डोर्सल है, और वाइट वाला पार्ट वेंट्रल है। और अब हम बात करें अगर, सॉरी उल्टा बोल दिया, वाइट वाला पार्ट जो है वो हमारा जो है वाइट वाला पार्ट वेंट्रल है और जो ब्लैक वाला पार्ट है वो डोर्सल है। I hope कि समझ आई हो। फिर मैं कंफ्यूज नहीं करना चाह रही, इसलिए मैं दोबारा एक्सप्लेन कर देती हूँ कि जो पाँव का वाइट वाला पार्ट है ना वो हमारा क्या है, वो वेंट्रल है, और जो ब्लैक वाला पार्ट है वो डोर्सल है। पाँव का वाइट वाला पार्ट जो ज़मीन के साथ लग रहा है वो वेंट्रल है, और जो ऊपर वाला ब्लैक वाला है वो डोर्सल है। हाथ का जो ब्लैक वाला है ना वो हमारा क्या है, हाथ का जो ब्लैक वाला है वो डोर्सल है, और जो फ्रंट वाला है वो वेंट्रल है। तो अब आई आई होप आपको समझ आ गई हो। वेंट्रल की बात करें तो टूवर्ड्स the बेली, जो फ्रंट सरफेस है हमारी बॉडी का, तो टूवर्ड्स the बेली उसे हम वेंट्रल कहेंगे। और जो वेंट्रल की टर्म है ना ये भी ट्रंक के लिए यूज़ हो सकती है, और ये ट्रंक के अंदर एंटीरियर के भी रिप्लेसमेंट, एंटीरियर और वेंट्रल आर सेम थिंग. और उसके बाद अगर हम देख, यहाँ पे उन्होंने लिखा हुआ है कि लैटिन के अंदर डोर्सम का मतलब बैक होता है और वेंट्रल का मतलब बेली और एब्डोमेन। तो इस लिहाज से हमने इनको लैटिन में अगर हमसे ये पूछ लिया जाए कि डोर्सल और वेंट्रल कौन सी टर्म्स से डिराइव्ड हैं, तो ये लैटिन वर्ड से डिराइव्ड है।
Now let's tell me let me tell you हाथ और पाँव का तो मैंने आप लोगों को बता दिया कि सुपीरियर सॉरी डोर्सल और वेंट्रल का क्या कॉन्सेप्ट है, लेकिन अभी हम ज़ुबान की तरफ आएँ तो जो ज़ुबान का फ्रंट सरफेस होता है ना वो डोर्सल सरफेस होता है, और जो ज़ुबान जो है जौन सी सरफेस से ज़मीन जो हमारा फ्लोर है माउथ का उसके साथ टच कर रही होती है वो वेंट्रल सरफेस है। तो ये तीन एक्सेप्शन है हाथ की, पाँव की और ज़ुबान की, जिसको आपने बिल्कुल अच्छे से याद रखना है कि हाथ का सुपीरियर क्या है, इंफीरियर क्या है, और ज़ुबान का, टंग का और पाँव का क्या है। ये तीन चीज़ें एक्सेप्शन में है तो ये आपको अच्छे से आनी चाहिए। उसके बाद अगर हम देखें कि पेनिस, तो पेनिस को अगर इरेक्टेड स्टेट में देखें तो उसका जो सुपीरियर सरफेस है ना वो डोर्सल सरफेस है। टंग का सुपीरियर सरफेस भी डोर्सल है और पेनिस का सुपीरियर सरफेस भी डोर्सल है। तो ऑब्वियसली बाकी जो इन्फीरियर सरफेसेस होंगे इनके वो वेंट्रल होंगे। अब क्रेनियल की टर्म मैंने आपको बताया कि क्रेनियल के लिए हम सिफेलिक की टर्म भी यूज़ करते हैं और रोस्ट्रल की टर्म भी यूज़ करते हैं। तो क्रेनियम का मर्ज मतलब क्या होता है, टूवर्ड्स the head and. अब हम ये टर्म किसके लिए यूज़ कर रहे होते हैं, ये टर्म हम एनाटमी में यूज़ कर रहे होते हैं corresponding to the head and neck region. Head and neck के लिए हम लोग क्रेनियल की टर्म यूज़ कर रहे होते हैं, not for trunk. और अगर ये भी बात काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि जो ह्यूमन के अंदर ना एम्ब्रियोलॉजिकल स्टेट में ना एक जो बच्चा होता है उसके अंदर एक टेल भी डेवलप होती है, लेकिन जो फोर्थ वीक पे मुकम्मल तौर पे डेवलप हो जाती है, लेकिन वो डीजनरेट हो जाती है। एट्थ वीक में जाके ना वो डीजनरेट हो जाती है। तो इसलिए हालांकि वो डीजनरेट हो गई है, लेकिन हम लोग जो है इसके टेल को एज आ मतलब पॉइंट एज अ रेफरेंस लेके कोडल की टर्म यूज़ कर रहे होते हैं टूवर्ड्स the tell. तो ये टर्म हालांकि अभी ह्यूमंस के अंदर नहीं है टेल, लेकिन आफ्टर एम्ब्रियो एम्ब्रियो में ही ख़त्म हो जाती है, लेकिन फिर भी हम यूज़ ज़रूर कर, ये टर्म को हम यूज़ ज़रूर कर रहे होते हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया कि टर्म्स मोस्टली एम्ब्रियोजेनेसिस से ही जो है रिलेट करी जाती हैं। उसके बाद अगर हम मूवमेंट की टर्म्स की तरफ आ जाएं तो मूवमेंट में हमारा सबसे पहला पॉइंट क्या है, flexion and extension. Body move कैसे कर रही है हम इसमें ये देखेंगे कि हम कैसे मूव करेंगे तो हम उसे फ्लेक्शन बोलेंगे, कैसे मूव करेंगे तो एक्सटेंशन बोलेंगे। फ्लेक्शन के अंदर मैं आपको एक छोटा सा सबसे पहले ना एक ब्रीफ सा बताती हूँ फ्लेक्शन और एक्सटेंशन में होगा क्या क्या। फ्लेक्शन जो है इसके अंदर क्या होगा, फ्लेक्शन जो है एक बेंडिंग मूवमेंट है, बेंडिंग मोशन है ये। इसके अंदर जो एंगल है वो बॉडी का वो कम होता है, यानी सरफेसेस एक दूसरे की तरफ मूव करेंगे, और इसमें जो है वेंट्रल सरफेस की तरफ मूवमेंट होती है, वेंट्रल एंड एंटीरियर सरफेस की तरफ मूवमेंट जो है फ्लेक्शन के अंदर हो रही होती है। एक्सटेंशन में इससे उल्टा कर लेंगे, ये एक स्ट्रेटनिंग मूवमेंट है, इसके अंदर जो है एंगल इंक्रीज होता है और इसमें जो है डोर्सल सरफेस की तरफ मूवमेंट आ जाती है।
ये मैंने फ्लेक्शन का लिख दिया है और एक्सटेंशन में इससे बिल्कुल उल्ट हो जाएगा। बेंडिंग की जगह आ जाएगा straightening, cause decrease in angle की जगह आ जाएगा इंक्रीज इन एंगल। यहाँ पे इंटीरियर और वेंट्रल सरफेस की तरफ है तो वहाँ पे एक्सटेंशन में कहाँ होगी, टूवर्ड्स पोस्टीरियर और डोर्सल सरफेस। तो I hope कि आपको बेसिक इसकी जो तीन डेफिनेशन है क्लियर हो गई होंगी। लेकिन इसमें से कोई भी अभी तक मैंने ये नहीं बोला कि इसमें से बिल्कुल ठीक कौन सी और बिल्कुल गलत कौन सी है, या ये मतलब इसमें से कौन सी है जो हर, क्योंकि इसमें कोई भी ऐसी नहीं है जो फुल आपको हर जगह पे एप्लीकेबल नज़र आए। Okay, let's talk about flexion. Flexion के अंदर हम लोगों ने देखा कि एंगल कम होता है। एंगल कम तो होता है, लेकिन इसमें अगर हम देखें तो हर जगह पे हमें एंगल कम नहीं नज़र आएगा। कहीं पे हम लोग आगे एग्जांपल्स ऐसी भी पढ़ेंगे, कहीं पे ऐसी मूवमेंट हो रही होगी कि उसमें फ्लेक्शन हो रही होगी लेकिन एंगल जो है वो कम होने की बजाय बढ़ रहा हो, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि एक्सटेंशन में एंगल बोला कि बढ़ेगा लेकिन एंगल कम हो रहा हो। सो ये चीज़ें आगे हमें नज़र आएंगी। एक्सटेंशन जो है इसमें सबसे फिर हम लोग देखें कि इसमें सबसे ओबियस डेफिनेशन कौन सी है, तो ओबियस डेफिनेशन जो है ना यही वेंट्रल वाली है, और कि वेंट्रल सरफेस की तरफ अगर मूव करेंगे तो वो फ्लेक्शन है और डोर्सल की तरफ मूव करेंगे तो that will be extension. तो ये सबसे ज़्यादा ना अभी तक की जो ऑथेंटिक डेफिनेशन है वो यही है। उसके अलावा मैं आपको मतलब जो आपको कोट नहीं करनी, लेकिन मैं आपको इतनी ऑथेंटिक डेफिनेशन बताऊंगी कि वो हर जगह आपको एप्लीकेबल नज़र आएगी। जहाँ पे भी दो सरफेसेज एक दूसरे की तरफ मूव कर रही होंगी ना तो हम उसको बोल देंगे फ्लेक्शन है। बिल्कुल सोचना नहीं है, बस दो सरफेसेज एक दूसरे की तरफ आ रही हैं तो फ्लेक्शन है। लाइक मसल्स दिखा रहे होते हैं बॉडी बिल्डर्स, तो जब वो मसल्स दिखा रहे होते हैं अपना बाजू ऊपर करके तो उनका ऐसे मतलब बिल्कुल बाइसेप ट्राइसेप बिल्कुल एग्जैक्ट नज़र आ रहे होते हैं, तो उस दौरान क्या होता है, उस दौरान फ्लेक्शन होती है। दो सरफेसेस करीब आएंगे तो फ्लेक्शन, दूर जाएंगे एक्सटेंशन। सबसे ऑथेंटिक यही है, चेक आपने इसी से ही करना है, बाद में आप लोगों ने कॉन्सेप्ट जो है डोर्सल वेंट्रल का लगा देना है या एंगल वगैरह का अगर लगता हुआ, जो कि एंगल का हर जगह नहीं लगेगा। यही बात है जो मैंने आप लोग को अभी तक बताई है ना, यही आपको यहाँ पे नज़र आएंगी। अभी हम नेक्स्ट एग्जांपल्स की तरफ मूव करते हैं, जिसमें हम लोग जो है इसमें देखेंगे कि हैंड के अंदर फ्लेक्शन और एक्सटेंशन कैसे हो रही है। इसमें हम लोगों ने देखना है कि फ्लेक्शन एंड एक्सटेंशन का मेन पाइवट पॉइंट क्या है, जहाँ से फ्लेक्शन और एक्सटेंशन स्टार्ट हो रही है। सबसे पहले अगर हम देखें हैंड का, तो hand intervertebral joint, sorry hand नहीं, uh, चलो पहले हैंड की बात कर लेते हैं। अब हैंड को शुरू कर लिया तो हैंड जो है ना उसका मेन पॉइंट क्या होगा, रिस्ट। हमारे हाथ जो है उसकी जब हम फ्लेक्शन एंड एक्सटेंशन कराएंगे तो हम रिस्ट को जो है दिमाग में रखते हुए करेंगे। लाइक फ्लेक्शन जो है क्या होगा, वेंट्रल सरफेस की तरफ मूव है, तो ये अगर मैं अपना हाथ ऐसे कर रही हूँ तो ऐसे, sorry for the mess but I hope कि आपको ऐसे ही ठीक से समझ आ पाएगा, तो इसलिए मैं थोड़ा ऐसे कर रही हूँ।
इस अभी मेरा हाथ जो है इसका फ्रंट सरफेस जिसको मैंने जो है डोर्सल सरफेस बोला था, जो वाइट वाला पोर्शन है, ये मूव करेगा टूवर्ड my four arm तो दो सरफेसेस करीब आ रही है तो इसे फ्लेक्शन कहूँगी। यही हाथ जब दूर मूव करेगा तो that will be extension. यहाँ से रीड करके भी अगर मैं आप लोग को दिखा दूँ तो the movement occur at inter wrist joint, flexion is movement of the hand that decreases angle between hand bones and forearm bones. जब फ्लेक्शन जो है, जब हाथ जो है बिल्कुल बाजू की तरफ मूव करेगा तो क्या होगा, हाथ के दरमियान और बाजू के दरमियान क्या होगा, एंगल कम होगा। एक्सटेंशन में उल्टा हो जाएगा, एक्सटेंशन में बैकवर्ड मूवमेंट होगी, लेकिन फिर भी उसमें दो सरफेसेस पीछे वाली करीब ही आ रही है, लेकिन एंगल वहाँ पे भी फिर भी कम ही होगा। तो इसलिए मैंने ये बोला था कि एंगल वाला पॉइंट आपने कहीं पे भी जो है एग्जैक्ट नहीं समझना कि यही बिल्कुल सच्चा है। अभी मैं आपको डायग्राम दिखा देती हूँ, उससे आपको बिल्कुल हैंड की फ्लेक्शन एंड एक्सटेंशन क्लियर हो जाएगी। ये न्यूट्रल पोजीशन के अंदर हाथ है, अब इसमें जो है कैसे मूवमेंट होगी तो फ्लेक्शन होगा, कैसे एक्सटेंशन होगा वो दिखाती हूँ। जो फर्स्ट डायग्राम है इसमें फ्लेक्शन है, देखें हाथ जो है मूव कर रहा है, इसका जो फ्रंट वाला पोर्शन है ये ये मूव कर रहा है टूवर्ड्स my towards arm, तो ये इसमें क्या हो रहा है, हाथ के दरमियान और बाजू के दरमियान क्या हो रहा है, एंगल कम हो रहा है। तो एक्सटेंशन में देखें, एक्सटेंशन में बिल्कुल उससे उल्टी मूवमेंट है, लेकिन इसमें एंगल फिर भी दो सरफेसेस करीब आ रहे हैं तो एंगल कम होगा, दोनों में एंगल कम हो रहा है, लेकिन इसमें क्या हो रहा है, इसमें जो है this is flexion and this is extension, क्योंकि ये मूवमेंट है टू, ये जो एक्सटेंशन है this is movement towards the, this is movement towards the back surface, मतलब डोर्सल सरफेस की तरफ मूवमेंट एक्सटेंशन में, और फ्लेक्शन में क्योंकि फ्रंट सरफेस की तरफ, वेंट्रल सरफेस की तरफ हाथ आ रहा है तो this is flexion. तो सबसे ऑथेंटिक चीज़ यही मैंने आपको बता दिया है। अब हेड, हेड की फ्लेक्शन और एक्सटेंशन देख लें तो अगर ये इंटरवर्टिब्रल जॉइंट ऑफ जो है उसको हम उसके ऊपर मूवमेंट देखेंगे। जब हेड जो है एक्सटेंड होगा तो फिर क्या होगा, मैं आपको इसको डायग्राम से डायरेक्ट समझा देती हूँ, वो अच्छा रहेगा। फर्स्ट डायग्राम देखें, बिल्कुल जो है ना सीधा खड़ा है, जो भी हमारा कैडावर है, जब हम किसी को एग्जामिन कर रहे हो तो उसको हम कैडावर बोलते हैं, तो इसमें हमारा कैडावर बिल्कुल एनाटॉमिक पोजीशन में है। तो दूसरे में देखें तो जब वो आगे की तरफ मूव कर रहा है तो this is flexion, क्योंकि दो सरफेसेस एक दूसरे की तरफ आ रही हैं, यानी जो हमारा हेड है ये हमारे इंटरवर्टिब्रल जॉइंट ऑफ जो हमारे फ्रंट सरफेस के वेंट्रल सरफेस के इंटरवर्टिब्रल जॉइंट है उनकी तरफ आ रही, दो सरफेस करीब आ रही हैं तो फ्लेक्शन है। उसके अलावा ये भी देखें कि एंगल कम हो रहा है इसमें, और उसके अलावा ये भी देख सकते हैं आपके इसमें जो मूवमेंट है टूवर्ड्स वेंट्रल सरफेस है, एंटीरियर सरफेस है, तो this is clear cut flexion. I hope के समझ आ रही हो। इस डायग्राम को देखें तो इसमें क्या हो रहा है, बिल्कुल पीछे की तरफ देख रहे हैं तो इसमें क्या हो रहा है, सरफेसेस एक दूसरे के करीब इसमें भी आ रही हैं, पीछे वाली सरफेस, क्योंकि लेकिन इसमें इंटरवर्टिब्रल जॉइंट की तरफ नहीं आ रहा, तो इसमें पीछे की सरफेस की तरफ जा रहे हैं, डोर्सल सरफेस की तरफ, तो ये क्या होगा, एक्सटेंशन, एक्सटेंशन है। और उसके अलावा इसमें क्या है, अगर उसके अलावा और क्या देख सकते हैं, इसमें एंगल इसमें भी कम ही हो रहा है। तो ये बातें आपको पता होना चाहिए कि कौन सी मूवमेंट में एंगल कम हो रहा है, ज़्यादा हो रहा है, किसकी तरफ मूवमेंट हो रही है। तो मैं आपको साथ साथ बिल्कुल क्लियर कट बता रही हूँ कि ये एक्सटेंशन है, इसमें मूवमेंट पीछे की तरफ हो रही है, सरफेस करीब आ रहे हैं, डोर्सल सरफेस की तरफ मूवमेंट है, पोस्टीरियर सरफेस की तरफ मूवमेंट है, लेकिन क्या हो रहा है, एंगल इसमें भी कम ही हो रहा है। अब मैं डायरेक्ट ना आर्म की तरफ आ रही हूँ। आर्म की बात करें ना तो शोल्डर जॉइंट को हम लोगों ने इसमें ना शोल्डर जॉइंट को एज अ पिन पॉइंट देख के फिर देखना है। ये देखो फर्स्ट फर्स्ट जो डायग्राम है इसमें बिल्कुल Anatomical पोजीशन में है हमारा कैडावर, लेकिन सेकंड में अगर हम देखेंगे ना तो ये देखो आगे की तरफ मूव कर रहे हैं बाजू, तो क्या हो रहा है ये आ, क्योंकि हमारे एक तो आगे की तरफ आएंगे, उसके ऊपर उसके अलावा जो है मीडियल सरफेस की तरफ आएंगे, और उसके मतलब इसमें ये देखो फ्लेक्शन है, मतलब हाथ ऊपर की तरफ जा रहे हैं, Anatomical पोजीशन से अवे जा रहे हैं, और उसके अलावा हमारे फ्रंट सरफेस की तरफ जा रहे हैं। तो जब फ्रंट सरफेस की तरफ जाएंगे तो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है कि फ्रंट सरफेस की तरफ जब जाएंगे एंटीरियर सरफेस की तरफ, वेंट्रल सरफेस की तरफ, तो फ्लेक्शन होती है, और डोर्सल और पोस्टीरियर में होती है हमारे पास एक्सटेंशन। वो नेक्स्ट डायग्राम दिखाती हूँ आपको। उससे पहले मैंने आपको एंगल का नहीं बताया कि इसमें एंगल जो है ना, क्योंकि हमने शोल्डर पॉइंट को रखा, शोल्डर को रखा हुआ है, तो शोल्डर के दरमियान और हमारे मीडियल सरफेस, वेंट्रल सरफेस के मीडियल सरफेस की तरफ अगर हम देखें तो हमारा एंगल जो है इन दोनों के दरमियान कम हो रहा है। हमारे शोल्डर और फ्लेक्स, यहाँ पे एंगल फ्लेक्शन में हमें कम ही नज़र आ रहा है। और ये एक्सटेंशन हो रही है, बैक सरफेस की तरफ मूवमेंट कर रहे हैं, और इसमें अगर हम देखें तो हमारे शोल्डर और जो हमारा पॉइंट है जो वेंट्रल सरफेस है उसकी तरफ जाएंगे तो यहाँ पे हमारे पास एंगल बढ़ रहा है। ये एक्सटेंशन, इस एक्सटेंशन में एंगल बढ़ रहा है शोल्डर और हमारा उस पॉइंट के दरमियान जिस तरफ मूवमेंट हो रही है जो कि हमारा डोर्सल और पोस्टीरियर सरफेस है। I hope कि आपको समझ आई हो। मुझे ये शुरू में थोड़ी बच्चों को ये चीज़ें तंग करती हैं, इसलिए मैं बहुत बहुत ज़्यादा स्लो स्लो करा रही हूँ, तो आप पूछ भी सकते हैं, कुछ भी प्रॉब्लम हो तो you can freely ask. अभी तक जो था वो तो बहुत इजी था, अगर आप लोग को वो समझ आया हो तो बहुत वेल एंड गुड, बहुत अच्छी बात है। बट मैं आपको बता दूं कि फुट की, जब हम फुट में आते हैं ना तो फुट में थोड़ी गेम चेंज हो जाती है, क्योंकि हमने देखा है कि खुद आप लोग देखें आपके पाँव में और आपकी बाकी बॉडी में कुछ ना कुछ फ़र्क तो है। बाकी चीज़, बाकी टांग आपकी बिल्कुल सीधी है, पाँव आपका थोड़ा सा रोटेट करके बिल्कुल फ्रंट सरफेस बिल्कुल ऐसे मतलब हॉरिजॉन्टली लाई कर रहा है, तो इसमें कुछ तो इसमें गेम होगी। अब वो गेम क्या है वो मैं बताती हूँ। ओके बताती हूँ। फुट के अंदर क्या होता है कि जब एम्ब्रियोलॉजिकल स्टेट होता है ना तो उस दौरान क्या होता है, हमारे पाँव में 90 डिग्री का शिफ्ट आ जाता है। अब बिल्कुल भी घबराना नहीं है, मैं बहुत बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करके आगे बढ़ूंगी। 90 डिग्री शिफ्ट का मतलब क्या होता है कि पहले जो है ना हमारा पाँव during second month of development, पहले बिल्कुल पाँव बाकी पूरी टांग की तरह था, लेकिन फिर क्या हुआ उसमें 90 डिग्री शिफ्ट आया, तो जो हमारा डोर्सल सरफेस था ना, जो एग्जैक्ट डोर्सल सरफेस होता पीछे वाली साइड पे ही है, पोस्टीरियर सरफेस पे, लेकिन क्या होता है डोर्सल सरफेस जो है ना उसमें क्या होता है 90 डिग्री शिफ्ट आता है और वो फ्रंट वो आगे की तरफ आ जाता है। उसके बाद एक एडिशनल 90 डिग्री एक शिफ्ट आया तो मतलब डोर्सल सरफेस जो है ना वो वेंट्रल की जगह पे आ गया और वेंट्रल डोर्सल की तरफ पे, फिर एक दोबारा 90 डिग्री शिफ्ट आएगा। तो जो एक, अब एक बार शिफ्ट आया तो जो डोर्सल सरफेस है वो वेंट्रल की तरफ आ गया। लेट मी क्लियर यू, मुझे लग रहा है कि इसमें कन्फ्यूजन ना हो जाए। ये हमारा मतलब फॉर एग्जांपल दिस, ये हमारी एम्ब्रियोलॉजिकल स्टेट थी और ये ऐसे था। जब सेकंड मंथ आया ना तो नीचे वाला कैप जो है, ये वाला इसका नीचे वाला कैप, ये उठ के इधर को आ, ये कैप इधर को हो गया, मतलब बिल्कुल ऐसे बिल्कुल साइड्स चेंज की हैं। लेकिन अभी आ, फिर भी आ, जो है अभी हॉरिजॉन्टल पोजीशन में लाने के लिए फिर एक बार और शिफ्ट आएगा और फिर ये जो कैप है ना ये बिल्कुल ऐसे हो जाएगा, ऐसे, ये ऐसे फिर हमारा पाँव चला जाएगा। I hope कि अब समझ आया हो कि बिल्कुल फिर 90 डिग्री शिफ्ट आ जाएगा। तो फिर क्या होगा, पहले जो हमारे यहाँ देखें आप कि पहले हमारा पाँव बिल्कुल ऐसे समझो कि एक सीधी लाइन ही थी, फिर एक शिफ्ट आया तो पीछे वाली साइड आगे आ जाए, आगे वाली पीछे चलेगी, फिर एक और 90 डिग्री का शिफ्ट आया तो क्या हुआ कि ये बिल्कुल ऐसे हो गया, पहले सीधा था फिर ऐसे हो गया, तो उसकी वजह से ये बिल्कुल ऐसे हुआ कि सुपीरियर सरफेस, एक सुपीरियर सरफेस बन गया, एक इंफीरियर सरफेस बन गया। तो फिर जो है अल्लाह ताला के हर काम में मसलिहत होती है। ये दो दो बार 90 डिग्री का शिफ्ट आया तभी हम लोग जो है अब अपने पाँव पे खड़े हो सकते हैं। Obviously this is a exceptional case, तो इसलिए मैं इसको रीड कर देती हूँ। टू अंडरस्टैंड द movement, यहाँ से पढ़ूंगी मैं। To understand the nomenclature of these movement it should be kept in mind that during second month of development the distal part of each lower limb, जो डिस्टल पार्ट है लेग और फुट, ये जो टांग है ये पाँव है, ये दोनों 90 डिग्री रोटेशन में चले जाते हैं इन द मीडियल डायरेक्शन। अब जब ये रोटेट करेंगे तो क्या होगा, एक जो डोर्सल सरफेस है वो सामने की तरफ आ जाएगी और वेंट्रल सरफेस पीछे की तरफ चले जाएगी। उसके बाद क्या होगा, इसके बाद in addition a 90 degree bend appears between the leg and foot. अब पहले जो ओवरऑल लेग और फुट का ओवरऑल जो है शिफ्ट हुआ था, अब सिर्फ जो हमारा फुट है उसका शिफ्ट होगा 90 डिग्री मज़ीद। उससे क्या होगा, एट एंकल जॉइंट जो है वहाँ पे शिफ्ट आएगा और क्या होगा, डोर्सल सरफेस लेग की जो है वो आ, सामने की तरफ आ जाएगी। शिफ्ट जो डोर्सल सरफेस है shift to posti come to lie anteriorly, वो सामने की तरफ आ जाएगी और वेंट्रल सरफेस जो है वो पीछे की तरफ चले जाएगी। इस एडिशनल 90 डिग्री शिफ्ट का फ़ायदा क्या होगा, डोर्सल सरफेस फुट की जो है वो सुपीरियरली आ जाएगी और पहले जो हमारे बिल्कुल मतलब पाँव जो थे वो बिल्कुल सीधे थे, फिर उसके बाद जब 90 डिग्री मज़ीद शिफ्ट आया तो एक सरफेस ऊपर की तरफ आ गया और एक नीचे की तरफ चढ़ गया। डोर्सल सरफेस जो है वो सुपीरियरली आ गया, जो ब्लैक वाला पार्ट है पाँव का वो सुपीरियरली आ गया और वेंट्रल सरफेस जो है वो नीचे की तरफ इंफीरियर सरफेस पे चला गया। आई होप कि अब तो आपको क्लियर हो ही जाना चाहिए। अब मैं आपको इस डायग्राम से बताती हूँ कि अब फ्लेक्शन एंड एक्सटेंशन कैसे होगी फुट में। ये तो हमने देख लिया कि रोटेशन हुई है और कौन सा सरफेस कहाँ पे आ गया है। जब हमारा पाँव जो है ऊपर की तरफ आएगा तो उस दौरान क्या होगा, एक्चुअल में क्या हुआ है, हमारा डोर्सल सरफेस मूव किया। तो जब डोर्सल सरफेस की तरफ मूवमेंट होती है तो क्या होती है, एक्सटेंशन। तो ये डोर्सी फ्लेक्शन जो है ना एक्सटेंशन है, लेकिन असल में ये एक्सटें जो हो चाहे ये, लेकिन असल में ये मतलब अगर रोटेशन वगैरह ना हुआ होता तो ये क्या होता, ये हमारे पास होता फ्लेक्शन। तो इसलिए हम इसको डोर्सी फ्लेक्शन बोल रहे हैं कि डोर्सल सरफेस की फ्लेक्शन है, इसकी वजह से हमने इसको एक्सटेंशन का नाम दे दिया। असल में ये है एक्सटेंशन, लेकिन इसका स्पेशल नेम है डोर्सी फ्लेक्शन। दूसरा, जब पाँव जो है ज़मीन के ऊपर लाई कर रहा है तो तब हम, तब एक्चुअली जब पाँव को हम नीचे की तरफ मूव करेंगे तो तब क्या होगा, हमारा टो फ्लेक्शन होगा जिसको हम प्लांटर फ्लेक्शन कहेंगे, और ये एक्चुअल फ्लेक्शन है। Dorsiflexion is extension but plantar flexion is flexion. यहाँ तक क्लियर हो गया हो तो हम ट्रंक की बात कर लेते हैं। ओके, जब ये हमारा ट्रंक है तो ट्रंक को देखो, जब हम आगे की तरफ झुकेंगे तो हम इस वक्त क्या हो रहा है, एंगल कम हो रहा है और हम एंटीरियर सरफेस वेंट्रल सरफेस की तरफ मूव करें तो ये एक्चुअल में क्या हुआ, अब मैं इतनी बार रटवा दिया कि पता हो जाना चाहिए, बिल्कुल डायग्राम देख के ही आपको अंदाज़ा हो जाना चाहिए था कि ये फ्लेक्शन है। अब दूसरा एक्सटेंशन की डायग्राम देखें तो उसमें क्या हो रहा है, बैक की तरफ मूवमेंट कर रहे हैं, तो उस वक्त क्या हो रहा है, towards dorsal surface, posterior surface की तरफ मूवमेंट है। सो दिस इज़ एक्सटेंशन। तो आ, लेकिन अगर हम देखें तो हम बेंड आगे की तरफ बेंड ज़्यादा कर लेते हैं, लेकिन पीछे की तरफ हम उतना बेंड नहीं कर पाते। तो पीछे की तरफ जो बेंड है ना वो लिमिटेड होता है, लेकिन यानी एक्सटेंशन जो ट्रंक की है वो limited as compare to flexion. So this is whole about extension and flexion. Next topic जो है नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह। So if you like the video then please like, share and subscribe and share it with your friends, because इल्म जो है उसकी रोशनी हर एक तक पहुंचनी चाहिए और आपकी तरफ से जब किसी को पहुंचेगी तो इट विल बी सदका जारिया। अल्लाह हाफिज़, थैंक यू।